गर्मियाँ आते ही हम सभी को आइसक्रीम खाना बहुत ही पसंद होता है। तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बिल्कुल मार्केट जैसी बटर स्कॉच आइसक्रीम की रेसिपी। आपको बहुत पसंद आएगी। आज हम घर पर इसको बहुत ही आसान तरीके से बनाएँगे। खास बात यह है कि इसमें हम किसी भी एसेंस का या फ्लेवर का यूज़ नहीं करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बटर स्कॉच आइसक्रीम के लिए सबसे पहले हमें बनाना होगा इसका कैरामल क्रंच। आपने देखा होगा जब आप बटर स्कॉच आइसक्रीम खाते हैं तो इसमें थोड़े थोड़े से टुकड़े आते हैं, काफ़ी क्रंची होते हैं। तो हम सबसे पहले वही बनाएँगे। तो कैरामल क्रंच बनाने के लिए एक पैन में हम डालेंगे एक कप चीनी और चीनी को हम लो फ्लेम पर अच्छे से पकाएँगे। यहाँ पर ज़रूरी पॉइंट, चीनी में हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको लो फ्लेम पर जैसे जैसे पकाएंगे ये बिल्कुल मेल्ट होती जाएगी। अगर आप पानी डालना चाहते हैं तो एक या दो छोटी चम्मच पानी डाल सकते हैं, तो इससे जो चीनी है जल्दी ही मेल्ट हो जाएगी और चाशनी में कन्वर्ट हो जाएगी। अगर आप पानी डालेंगे तो जो कैरामल वाला कलर होता है ना, एकदम ब्राउन कलर होता है, वो नहीं आएगा आपका। तो जैसे जैसे हम चीनी को लो फ्लेम पर पकाते जाएंगे ये एकदम मेल्ट होती जाएगी और इसका जो कलर है हल्का हल्का चेंज होता जाएगा और लास्ट में आपका कलर कुछ इस तरह से ये ब्राउन कलर की हो जाएगी। और जैसे ही आपको लगने लगे कि इसका कलर ब्राउन हो गया है, तब इस स्टेज पर आप डाल दीजिएगा थोड़ा सा बटर। तो यहाँ पर मैं सॉल्टेड बटर का यूज़ कर रही हूँ, आप अनसॉल्टेड बटर भी डाल सकते हैं। अगर बटर नहीं है तो एक चम्मच आप देसी घी भी इसमें डाल सकते हैं। और बटर जैसे ही हल्का सा मेल्ट हो जाए तब इसमें हम डाल देंगे थोड़े से हमने काजू लिए हैं, आप काजू की जगह बादाम भी डाल सकते हैं या अखरोट भी डाल सकते हैं, कोई भी नट्स इसमें यूज़ कर सकते हैं। काजू के आप चाहे तो थोड़े से छोटे टुकड़े और कर लीजिए। तो इसको हम लगातार दो तीन मिनट तक और पकाएंगे, एकदम इसका डार्क कलर हो जाए। और जब हम इसको हाथों से इस तरह से करें तो ये अच्छी सी चिपचिपाहट इसमें आनी चाहिए, ऐसा लगना चाहिए कि आपकी फिंगर आपस में चिपक रही हैं। तो इसका मतलब है ये परफेक्ट हमारा बन चुका है। यहाँ पर हमने एक थाली ली है, आप कोई प्लेट ले लीजिए, थाली कुछ भी हो, उसमें घी लगा करके ग्रीसिंग कर लीजिए। और अब हमने जो कैरामल चाशनी बना करके रखी हुई है इसको हम डाल देंगे और इसको हम हल्का सा फैला देते हैं। अब हम इसको जमने के लिए लगभग एक घंटे के लिए रख देंगे। वैसे तो ये आधा घंटे में ही सेट हो जाती है, लेकिन थोड़ा अच्छे से जम जाए एकदम टाइट, तो इसके लिए हम पूरा एक घंटे के लिए इसको रख देंगे। तो चलिए हम इसको रेस्ट के लिए रख देते हैं। तो लीजिए लगभग एक घंटा हो चुका है और जो कैरामल क्रंच है हमारा बहुत अच्छे से सेट हो गया है। तो अब इसको हम चाकू से या किसी स्पून की मदद से इस तरह से निकाल लेंगे और इसको हम छोटे-छोटे टुकड़ों में थोड़ा सा तोड़ लेते हैं। और अगर आप बहुत हार्ड कैरामल क्रंच पसंद करते हैं तो चाशनी को थोड़ा सा और पका लीजिए। और अब हम इसको पॉलीथिन में डाल करके इसको हम हल्का सा क्रश करेंगे। तो आप किसी भी पॉलीथिन में या किसी भी चकले पर इसको क्रश कर सकते हैं। तो आप किसी भारी चीज़ से इसको इस तरह से क्रश कर लीजिए।
तो लीजिए हमारे बटरस्कॉच आइसक्रीम में डलने वाला कैरामल क्रंच बन करके बिल्कुल तैयार है। तो इसको हम अलग बोल में निकाल लेते हैं। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमने ली है कढ़ाई। कढ़ाई में हम डालेंगे आधा लीटर दूध। तो यहाँ पर मैं काफ़ी गाढ़े दूध का इस्तेमाल कर रही हूँ। आइसक्रीम हो या कुल्फ़ी, आप अच्छा गाढ़ा दूध लेंगे, मलाईदार लेंगे तो तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो यहाँ पर मैं पूरा आधा लीटर दूध ले रही हूँ और साथ में जितनी भी मलाई थी दूध में मैंने सारी मलाई भी ले ली है। ये दूध कल का है तो काफ़ी गाढ़ा है। तो अब हम दूध को क्या करेंगे, अच्छे से इसमें उबाल आने देंगे जब तक हम एक और काम कर लेते हैं। इसमें बटर स्कॉच फ्लेवर देने के लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं बटर स्कॉच कस्टर्ड पाउडर। अगर आपके पास फ्लेवर है या एसेंस है तो आप उसका यूज़ भी कर सकते हैं, बट हर किसी के पास एसेंस या फ्लेवर नहीं रहता है तो इसलिए हम कस्टर्ड पाउडर से इसको बनाएंगे। इससे दो फ़ायदे होंगे, एक तो हमारे दूध में जो गाढ़ापन होना चाहिए, थिकनेस होनी चाहिए, वो भी रहती है और साथ में फ्लेवर भी बटर स्कॉच वाला आ जाएगा। तो इसमें हमने लगभग आठ दस चम्मच दूध डाल लिया है। नॉर्मल दूध जो कढ़ाई में हमने डाला था वही ले लिया है। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब हम दूध को अच्छे से पकने देते हैं। दूध में उबाल आ गई है और जैसे ही उबाल आ जाती है तो हम गैस को कर देंगे बिल्कुल लो। अब हम इसमें डालेंगे कस्टर्ड पाउडर। तो यहाँ पर जो कस्टर्ड पाउडर है काफ़ी बैठ गया है तली पर, तो इसको हम चम्मच से अच्छे से चला लेते हैं। और अब हम ये कस्टर्ड पाउडर डालेंगे तो आप थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें, वरना इसमें गुठलियाँ सी पड़ जाती हैं। मैंने सारा इकट्ठा डाल दिया है तो आप देख सकते हैं काफ़ी इसमें गुठलियाँ जैसी पड़ गई हैं। लेकिन अभी हम इसको लगातार चलाएंगे तो ये काफ़ी हद तक सही हो जाएंगी। और अभी हमें इसको मिक्सी में चर्न भी करना है तो ये एकदम स्मूथ हो जाएंगी। तो लीजिए हमने दूध को लगभग दो मिनट तक पका लिया है और कस्टर्ड पाउडर भी काफ़ी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब यहाँ पर हम डालेंगे चीनी। तो चीनी हम यहाँ पर स्वाद अनुसार डालेंगे। तो एक कप मैं चीनी यहाँ पर डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। वैसे चीनी थोड़ी सी ज़्यादा ही डालें। तो चलिए हम चीनी को भी अच्छे से मेल्ट होने तक दूध को पका लेते हैं। तो फाइनली जो दूध है बटरस्कॉच आइसक्रीम के लिए बिल्कुल बन करके तैयार है, काफ़ी थिक हो गया है। तो चलिए अब हम इसको ठंडा होने देते हैं। तो जो दूध है काफ़ी अच्छे से ठंडा हो गया है और आप देख सकते हैं ये पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है, एकदम रबड़ी दाल लग रहा है। अब हम इसको एक इस तरह से आइसक्रीम का बॉक्स ले लेंगे। आप कोई सा भी बॉक्स ले सकते हैं, बच्चों का लंच बॉक्स हो वो भी ले सकते हैं, या ये आइसक्रीम का ही बॉक्स है तो मैं यही ले लेती हूँ। और इसमें हम डालेंगे सारा दूध और अब हम इसका ढक्कन बंद करके आइसक्रीम को जमने के लिए रख देंगे। तो लगभग हम इसको तीन से चार घंटे के लिए रख देते हैं ताकि ये आधे से ज़्यादा जम जाए। तो आप देख सकते हैं लगभग तीन चार घंटे हो चुके हैं और आइसक्रीम जो है काफ़ी अच्छे से जम चुकी है, पूरी तरह नहीं जमी है, साइड में काफ़ी अच्छे से जमी है, बीच में थोड़ा सा सॉफ्ट है। तो अब हम इसको डालेंगे मिक्सी के जार में।
और जार में डाल करके इसको हम चर्न करेंगे। होता क्या है कि जो नॉर्मल दूध होता है, ये काफ़ी हैवी होता है, जिसकी वजह से इसमें सॉफ्टनेस नहीं रहती है। जब आप इसको चर्न कर लेंगे तो ये एकदम क्रीमी फॉर्म में आ जाता है और एकदम फ्लफी हो जाती है। इसके जो लाइट वेट हो जाता है तो इस तरह से हमारी जो आइसक्रीम है काफ़ी सॉफ्ट बनती है। तो इतनी बची है तो इसको मैं दो बार में चर्न करूँगी। तो चलिए इसको हम मिक्सी में अच्छे से चला लेते हैं। तो ये देखिए जो हमारा दूध था, जो हमारी आइसक्रीम थी, बहुत अच्छे से एकदम क्रीमी टेक्सचर की हो गई है। आप देख सकते हैं ये एकदम लाइट वेट में हो गई है, काफ़ी हल्की हो गई है। और अब हम इसको डालेंगे फिर से उसी आइसक्रीम बॉक्स में। तो सबसे पहले तो हम इसको थोड़ा सा डालेंगे, जो बैटर है पूरा नहीं डालना है आपको, थोड़ा सा बैटर डालना है। और अब हमने जो कैरामल क्रंच बना करके रखे हुए थे इनको हम ऊपर से डालेंगे। आप चाहे तो एक बार में ही पूरी आइसक्रीम बैटर में ये क्रंच मिला सकते हैं, बट मैं इस तरह से डाल रही हूँ। थोड़ा हम बैटर डालेंगे, फिर कैरामल क्रंच डालेंगे। इस तरह से सभी जगह बहुत अच्छे से ये मिक्स हो जाएंगे। और इनकी जो बाइट्स हैं, जब हम आइसक्रीम को खाएंगे तो इनकी बाइट्स जगह जगह पर आते हैं तो काफ़ी अच्छे लगते हैं। तो हमने दूसरी बार की आइसक्रीम को भी अच्छे से चर्न कर लिया है और इसको भी हम डाल देते हैं और इसको हम थोड़ा सा स्पून से एक सा कर देंगे। अब हम इसके ऊपर से भी कैरामल क्रंच को डाल देंगे और इसको अच्छे से डेकोरेट कर देते हैं। तो लीजिए, आपके जितना ज़्यादा आप डालना चाहते हैं उस हिसाब से डाल सकते हैं। तो हमने बढ़िया आइसक्रीम को ऊपर से सजा दिया है और अब हम लेंगे एक फॉइल पेपर। आपके पास फॉइल पेपर नहीं है तो आप कोई भी पॉलीथिन ले सकते हैं, जो सब्जी वाली पॉलीथिन है वो भी ले सकते हैं। तो ये लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि हमारी आइसक्रीम सॉफ्ट नहीं बन रही है। वो यही कारण होता है कि आप लोग फॉइल पेपर या पॉलीथिन नहीं लगाते हैं। और डिब्बा कितना भी एयर टाइट क्यों ना हो, आप ज़रूर लगाइए, थोड़ी बहुत एयर चली ही जाती है। तो चलिए अब हम इसको फिर से जमने के लिए रख देते हैं। तो लगभग पाँच छः घंटे और लगे हैं। आइसक्रीम हमारी बहुत अच्छे से सेट हो गई है। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया डिलीशियस लग रही है, बिल्कुल मार्केट स्टाइल ये लग रही है देखने में। तो चलिए इसको हम निकालेंगे। तो यहाँ पर आज मैं आपको एक छोटी सी टिप दे देती हूँ। अगर आपके पास स्कूपर नहीं है, बहुत से लोगों के पास नहीं होता है, तो इस तरह से जो करछली होती है सभी के घर पर मिल जाती है। तो आज मैं आपको इसी करछली से बॉल्स बनाना बताऊँगी, क्योंकि बहुत से लोगों के पास नहीं है, कुछ लोगों को अच्छा लगता है बॉल्स जैसी आइसक्रीम बनाना। तो चलिए आज मैं आपको इसी से बताती हूँ। तो ये देखिए कितनी सॉफ्ट आइसक्रीम है, एकदम क्रीमी टेक्सचर की है। आपको करछली को बस आगे से लेकर के नीचे की तरफ इस तरह से खींचते जाना है और बार-बार यही प्रोसेस रिपीट करना है, तो जिससे जो है बॉल्स अच्छे से बन करके तैयार हो जाती है। ये देखिए बहुत अच्छे से बॉल्स बनी है। अब आप एक फोक ले लीजिए या स्पून ले लीजिए और उसकी हेल्प से इसको निकाल लीजिए।
तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से बॉल्स बन गई है। तो जिनके पास स्कूपर नहीं है वो इसी प्रोसेस से बॉल्स बना करके तैयार कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं बहुत डिलीशियस आइसक्रीम बनी है। रियली जब ये कैरामल क्रंच मुंह में आते हैं ना तो बहुत ही मज़ा आता है इसको खाने में। आप पहचान नहीं कर पाएंगे कि आप बाज़ार की आइसक्रीम खा रहे हैं या घर पर बनी आइसक्रीम खा रहे हैं। तो हम ऊपर से थोड़े से कैरामल क्रंच और डाल देंगे ताकि देखने में बहुत ही लुकिंग बढ़िया आए इसकी। तो लीजिए तैयार है हमारी बटरस्कॉच आइसक्रीम। तो चलिए मैं आपको स्पून से कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी सॉफ्ट हमारी आइसक्रीम बनी है, बहुत ही डिलीशियस है। तो ये जो आइसक्रीम है रियली गाइस इतनी टेस्टी है, अगर आप एक बार खा लेंगे ना तो आप बिल्कुल बाज़ार की आइसक्रीम खाना भूल जाएंगे। बहुत बहुत ही डिलीशियस है। आप भी इस तरह से ज़रूर बना करके देखिएगा और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करिएगा कि आपकी आइसक्रीम कैसी बनी, आपको कैसी लगी। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वहाँ पर हमें सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं अपनी अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।